सबके साथ में एक ऐसी नेचुरल और 100% इफ़ेक्टिव होम रेमेडी शेयर करूँगी, जिससे आपके ड्राई और डल बालों में फिर से शाइन आ सकती है। दोस्तों, बालों के ड्राई और शाइन चली जाने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि प्रदूषण भरा वातावरण, बालों की ठीक से देखभाल न करना, सूर्य की किरणें या फिर बहुत सारा केमिकल युक्त शैम्पूज़ का इस्तेमाल करना। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को देखने के बाद इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए देखते हैं आज की मेरी एक इफ़ेक्टिव होम रेमेडी। काली चाय। दोस्तों, काली चाय हम सभी जानते हैं कि हमारे रोज़ाना इस्तेमाल में आने वाली चीज़ों में से एक है, लेकिन शायद आपको ये पता नहीं है कि ये बालों की शाइनिंग ही नहीं बल्कि खोई हुई स्मूथनिंग लौटाने में भी बहुत लाभदायी है। इसके इस्तेमाल के लिए आपको दो चम्मच चाय को एक गिलास पानी में डाल के इसे दो से तीन मिनट तक उबालना है और फिर इसमें आप दो चम्मच जितना एलोवेरा जेल डालकर मिक्स कर लें और फिर इसे छान कर ठंडा होने दें। आप अपने शैम्पू किए हुए बालों पर इसे लगा के आधे से एक घंटे तक मिनिमम ऐसे ही छोड़ दें और एक घंटे बाद आप अपने बालों को पानी से या फिर कंडीशनर करके धो सकते हैं। ध्यान रखें कि आप इसे इस्तेमाल करने के बाद अपने बालों पर शैम्पू तुरंत बिल्कुल ना करें, क्योंकि इससे शैम्पू करने से आपके बालों में से इसकी सारे गुडनेस चली जाएगी और आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके कुछ ही इस्तेमाल से आपको 100 परसेंट बालों में फ़र्क नज़र आएगा और आपके बाल बहुत ही शाइनी नज़र आएंगे। फ्रेंड्स, काली चाय में पॉलीफिनॉल, विटामिन सी और ई की मात्रा अधिक होती है, जो आपके बालों को चमकदार और मुलायम बनाने में काफ़ी मददगार होता है। और एलोवेरा जेल में काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन्स होते हैं, जो हमारे बालों के लिए रामबाण इलाज माने जाते हैं। दोस्तों, आप इस रेमेडी को ज़रूर से फॉलो करें और आगे से और भी ऐसे यूज़फुल टिप्स के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.